मैच के हीरो सूर्य कुमार भी रहे।
World champion Suryakumar Yadav, Suryakumar Yadav world champion, कैसा लगता है?
<laughs> अच्छा लगता है सुन के, बहुत अच्छा लग रहा है। आ, क्योंकि हमने जर्नी थोड़े कुछ कुछ महीनों पहले ही सोची थी कि आ, ऐसी स्टोरी बनेगी, बट वो नहीं हो पाया उस टाइम पे। बट कोई बात नहीं, ये लिखा था छः महीने बाद आ, सात समुंदर पार यहाँ पे आके होगा और बहुत अच्छा लग रहा है टूर्नामेंट।
हम्म। लेकिन जबरदस्त टीम खेली है। अच्छा, एक तो टीम का ट्रांसफॉर्मेशन जो हुआ है, क्योंकि टी ट्वेंटी में कहीं ना कहीं ये लगता था कि भारत शायद दुनिया से दो कदम पीछे है, बट अचानक से दो कदम आगे कैसे हो गए?
आ, हमने रिफ्लेक्ट किया 2022 में हम कैसी क्रिकेट खेले थे और अब आगे 2024 में हमको कैसी क्रिकेट खेलनी थी।
अच्छा,
हम यहाँ पे पहले ही आ गए आईपीएल फाइनल। मुझे याद है आईपीएल फाइनल के बाद हम जब उस टाइम पे यहाँ पहुँचे तो ऑलमोस्ट 90% प्लेयर्स सब जो खेलने वाले हैं या स्क्वाड के हैं वो यहीं थे पहले से। तो मीटिंग की हमने tournament warm up game start होने के पहले कि इस साल हम लोग किस ब्रांड की क्रिकेट खेलेंगे, हम लोग क्या करेंगे इस साल। तो बैठे 2022 में जो नहीं, जो हमने करा था, जो हम लोग को लग रहा था कि कुछ कुछ गलतियां हुई कोई कोई डिपार्टमेंट में, वो हमने ट्राई की कि हम 2024 में वो ना करें और एक अलग ही, मतलब कुछ अलग ही माइंडसेट से जाके बैटिंग करेंगे। इवन दो 30 पे 3 हो, 30 पे 5 हो या 100 फॉर 1 हो, हम लोग एक ही तरीके से खेलेंगे और वही हम लोग ने किया और रिजल्ट आप देख ही रहे हो।
तो आपने तीस पे तीन क्यों बोला? आज चौंतीस पे तीन हो गए थे फाइनल में, हम सबके सांस तो रुक गई थी।
तो देखिए ना आप <laughs> नहीं, आपको कोई भी सिचुएशन के लिए रेडी होना पड़ता है। 34 फॉर 3 भी था, देखिए आपने अक्षर पटेल ने जाके विराट भाई के साथ वो जो पार्टनरशिप की और जिस टेम्पो से उन्होंने बैटिंग किया, बहुत जरूरी था वो, वो ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलना वो टाइम पे, नहीं तो 177 की जगह 160, 150 ही होता।
क्या बैटिंग की। सूर्य भाई, आप क्या मानते हो कि फियर ऑफ फेलियर नाम की एक चीज है, भले वो किसी भी ग्रेड ऑफ क्रिकेट में होती है, जहां पर हम डरते हैं ओहो यार दो विकेट और ना गिर जाएं, क्या वो एक्चुअली टी ट्वेंटी में टीम का नुकसान करती है?
देखिए बैक ऑफ द माइंड तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत तो चलते ही रहता है ये सब दिमाग में, बट ग्राउंड पे जाने के बाद मुझे नहीं लगता है कि कोई प्लेयर ऐसा सोचता होगा कि मैं ये शॉट मारूंगा तो आउट हो जाऊंगा। हमेशा एक पॉजिटिव रूट ही लेता है, अगर उसमें वो आउट हो गया तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। बट फियर ऑफ फेलियर मुझे ऐसा लगता नहीं है कि अब इस टीम में इस बारी था।
अच्छा, एक बात बताइए, हमने तो बड़ी तस्वीरें देखी हैं, बड़े वीडियोस देखे, हर कोई रो रहा है, तो Suryakumar Yadav रोए हैं कि नहीं रोए हैं जब आखिरी बॉल गिरा है?
Suryakumar Yadav अपनी बीवी को गले लगा के जोर से रोए हैं, क्योंकि याद है मुझे 2023 में जब मैच हुआ था, उसके बाद सारी फैमिलीज नीचे आई थी और ऑलमोस्ट ऐसा था कि हम लोग बस में बैठ के ग्राउंड जा रहे हैं मैच खेलने के लिए और ऐसा था कि सिर्फ जाके ट्रॉफी उठानी है, ऐसा माहौल था पूरा बना हुआ वो टाइम पे।
हाँ। हाँ।
बट ये साल हमने टूर्नामेंट के स्टार्ट से ही कुछ ज़्यादा बात ही नहीं की इस टूर्नामेंट के बारे में, एकदम रिलैक्स रखा माहौल कि आगे क्या होगा कुछ नहीं। तो इस बार हमारा मोटो भी वही था कि हम लोग जहां हमारे पैर हैं हम लोग अपना माइंड भी वहीं रखेंगे। तो एक स्टेप ज़्यादा नहीं सोचेंगे कि अगर वर्ल्ड कप फाइनल ये जीतेंगे ऐसा होगा वैसा होगा, सेमीफाइनल में ऐसा खेलेंगे, फाइनल में जाएंगे, कुछ नहीं, जहाँ है उसी चीज़ के बारे में सोचेंगे। और डिफरेंस भी दिखा है बहुत इस साल।
ये पैरों की बात की आपने, वो वो पैर जो है बड़े थिरक रहे थे आज जो आपने कैच पकड़ा है। एक तो हमें कपिल पाजी का कैच याद है 1983, और आज सूर्य कुमार यादव का वो कैच याद है, वो कैच जिसने मैच जिताया।
अरे वाह,
तो पैरों ने आपकी बड़ी कमाल की है, तिरक रहे
नहीं अभी ऐसा मतलब पता नहीं चल रहा है कि एक्चुअली मैंने जैसा आपसे कहा कि अभी ऐसा वो सिंक इन नहीं हुआ है, वो टूर्नामेंट जीत गए, वो कैच पकड़ के कैच मैच चेंजिंग था।
नहीं हुआ।
अभी लोग बार बार बोल रहे हैं कि सोलह रन चाहिए थे, अगर वो छक्का हो जाता तो पांच में दस चाहिए होते, सिनेरियो कुछ और होता। बट लेकिन जो वो मोमेंट में वो चार सेकंड तीन सेकंड जो टाइम था उसमें वो जो सही लगा और वो किया और अच्छा भी हुआ, और उसके लिए हमने इतनी प्रैक्टिस भी की है हमारे फील्डिंग कोच के साथ यही सब मोमेंट के लिए। तो वो मोमेंट बहुत बहुत ही क्रूशियल था।
ड्रेसिंग रूम में क्या हुआ उसके बाद? क्योंकि मैं आपको इतना बता दूं, आप ने कहा कि सिंक इन नहीं हुआ, मैं हैरान हूं बिकॉज पिछले चार पांच घंटे से हिंदुस्तान में तो अगला दिन शुरू हो गया है।
बिल्कुल।
140 करोड़ लोग सड़कों पर सिर्फ नाच रहे हैं, जश्न मना रहे हैं, और अरसे बाद क्रिकेट के मैदान से इस तरह पूरे मुल्क ने जश्न मनाया।
अरे वाह, अरे वाह, अभी मैंने इतना अच्छे से प्रॉपरली सोशल मीडिया ऐसे खोला नहीं है और देखा नहीं है, बट uh, पापा ने मम्मी ने वीडियो कॉल किया था जब मैं ग्राउंड पे था, तो वो बता रहे थे कि पूरा जहाँ वो रहते हैं कॉलोनी में वो पूरे लोग रोड पे आ गए हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं।
जी।
अब तो ये दो तीन दिन बाद जब हम इंडिया पहुंचेंगे तो ही पता चलेगा कि क्या माहौल है। But I am sure it will be it will be moment of joy for everyone back home.
Rohit Sharma और Virat Kohli ने जब कहा कि बस हो गया टी ट्वेंटी आई, वो तो और इमोशनल कर दिया उन्होंने।
आई थिंक बहुत डिफिकल्ट होता है ऐसे मोमेंट पे uh, कोई भी मतलब गेम को गेम को छोड़ना बहुत डिफिकल्ट होता है, बट बहुत बड़ी बात है। बट uh, अच्छा है कि एक हाई हाई पे उन्होंने अपना ये फॉर्मेट uh, uh, ये एक, uh, बोला है कि मैं नहीं खेलूंगा। बट हालांकि हम जब वो लोग डगआउट में बैठे थे, ड्रेसिंग रूम में थे, तो हम लोग यही बोल रहे थे कि कोई नहीं, अभी डेढ़ साल है, उसके बाद दो साल के बाद इंडिया में ही है वर्ल्ड कप। <laughs> तो सब अगल बगल खड़े रह के ये बोल रहे थे कि अरे ये सब बातें मत करो, अभी छोड़ो, अगले साल देखेंगे। बट लेकिन उन्होंने दोनों ने शायद मन बना लिया था और पहले से ही बनाया हुआ था, और I think no better moment to.
किसी वक्त लगा कि शायद ये मैच निकल गया हाथ से।
बहुत मोमेंट्स थे स्टार्ट में, ऐसा बैटिंग के टाइम पे भी ऐसा लग रहा था कि अरे इतना अच्छा विकेट है, जैसी स्टार्ट चाहिए वैसी नहीं मिल पाई है। लेकिन जब बीच में अच्छा हुआ, फिनिश अच्छा हुआ, फिर उनके दो विकेट गिरे तो ऐसा लगा कि आ गया है गेम धीरे धीरे, तो वो शिफ्ट होते जा रहा था धीरे धीरे। बट मैंने देखा ऐसा कि हमारे पास सिर्फ एट परसेंट या सेवन परसेंट या थ्री परसेंट ही ऐसा कुछ विन प्रेडिक्टर था लास्ट। बाद में मैंने देखा लोगों ने बताया वहां से ट्वेंटी फोर बॉल ट्वेंटी सिक्स चाहिए, वो बुमराह और अर्शदीप का ओवर और हार्दिक की बॉलिंग, आई मीन क्या बताऊं अभी बॉलर्स लोग ने जैसा किया है ये फॉर्मेट में, सब लोग बोलते हैं ये फॉर्मेट बैट्समैनों का है, लेकिन टूर्नामेंट बॉलर ही जिताते हैं आपको।
आखिरी सवाल, आ, सनी भाई कहते हैं कि इंडियन क्रिकेट टीम ना नर्वस नाइंटीज का शिकार होती थी। उन्होंने कहा एक दिन सौ हो जाएगा, ये आईसीसी टाइटल है, इसके बाद आ, आ, मुमकिन है एक चैंपियंस ट्रॉफी, उसके बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल। आपको लगता है इंडिया तीनों टाइटल्स अब जीत सकता है इस जीत के बाद, क्योंकि वो एक मेंटल बैरियर भी शायद टूटा है?
बिल्कुल जीत सकते हैं क्योंकि माइंडसेट ही पूरा चेंज हो गया है। मैं जैसे कि बताया, अब 2023 एकदम 2023 वर्ल्ड कप में भी हम ऑलमोस्ट वैसे ही खेले पूरा, 2024 वर्ल्ड कप में पूरा वैसे ही खेलते, टूर्नामेंट जीते, एक अच्छा मोमेंटम मिला है चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, जो हालांकि अभी आ, कुछ ही कुछ ही महीनों बाद है।
हो गया अब, मतलब चक दे फटे हो गया अब। जी,
और फिर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बारे में तो बाद में सोचेंगे, बट अभी फिलहाल क्लोज टू है जो चैंपियंस ट्रॉफी है, तो जैसे हम लोग खेल रहे हैं इसी फ्लो में खेलते गए, कप्तान भी वही, प्लेयर्स भी वही।
आज रात ट्रॉफी किसके पास है, कौन सो रहा है?
अभी तो पता नहीं किसके पास है, पता नहीं किसी ने तो पकड़ के रखी होगी डेफिनेटली, बट अभी माहौल चल रहा है, देखते हैं उसके बाद क्या होता है।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका यार, पूरे मुल्क के बिहाफ पे, और बस ऐसे ही क्रिकेट से अच्छी खबरें आती रहें Aaj Tak पर और स्पोर्ट्स तक पर।
Thank you so much, thank you so much.
Suryakumar Yadav the world champion exclusive.